दोस्तों कैसे आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं आपको Luminous Ecowatt plus 1050 inverter में चार्जिंग की समस्या का सॉल्यूशन करना बताऊंगा। ये इन्वर्टर में पहले तो आपको क्लियर बता दूं कि प्रॉब्लम इसमें क्या क्या बन रही है। मैंने एक बैटरी के साथ में फ़िलहाल इस इन्वर्टर को कनेक्ट किया है और मेन इसका ऑन है और इसका चार्जिंग का एलईडी देखिए आप ब्लिंक कर रहा है, लेकिन जो चार्जिंग के लिए प्रॉपर वोल्टेज है वो नहीं बना पा रहा है। और यहाँ पर प्रॉब्लम एक और बन रही है साथ में, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। चलिए, मैंने फ़िलहाल तो अब इसको मेंस में रखा हुआ है और चार्जिंग जो एलईडी है वो ब्लिंक कर रहा है और ये जो वोल्टेज है ये कितना बना रहा है आप देख सकते हैं। इसको इतना वोल्ट नहीं बनाना चाहिए था। अब मैं इसको ऑफ करता हूँ, ऑफ कर लिया और ये बैकअप मोड पे चला गया है और आप बैटरी का वोल्टेज अब चेक कर सकते हैं और एक एलईडी को ही चला दे रहा है। बट यहाँ पर मैं अगर एक बड़े 60 या 100 वोल्ट के बल्ब को लगाने की कोशिश करता हूँ तो ये आउटपुट नहीं दे रहा है। चलिए इसको फिर से हटा देता हूँ और अब आपको दिखाता हूँ। अब मैं इसको ऑन करता हूँ तो एक बार ये जब मेंस पे आएगा, अभी तो बैकअप पे है और चार्जिंग का एलईडी इसका ब्लिंक कर रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए था बैकअप मोड पे भी। अब मैं इसको देखिए, जैसे कि मैं इसको ऑन करता हूँ तो यहाँ पर आप वोल्टेज देखेंगे, वोल्टेज देखेंगे जब ये ऑन होगा तो देखिए ये है इसका दिक्कत। एक बार इसने तेरह वोल्ट फिर से बना लिया है और फिर से घट के लास्ट में आपको बारह पे अटक जाएगा। ये है दिक्कत। तो चार्जिंग की समस्या है टोटल मिला के, उसका सॉल्यूशन आपने कैसे करना है चलिए हम इस वीडियो में देखेंगे। काफ़ी लोग कह रहे थे इसकी वायरिंग का आप थोड़ा सा बता दीजिए, तो वायरिंग के लिए मैं एक अलग से वीडियो रखूंगा। अगर थोड़ा बहुत यहाँ पर हिंट आपको दे दूं तो चलिए पहले मैं इसको सारे इसके कनेक्टर्स वगैरह हटा देता हूँ। कनेक्टर्स से मीन्स मेरा मतलब है कि बैटरी के और बल्ब वगैरह के सारे कनेक्टर हटा देता हूँ और ये जो मेन कनेक्टर है उसका थोड़ा सा बता देता हूँ कि कौन सा कनेक्टर कहाँ पे लग रहा है। हालांकि हमने इस सर्किट को निकालना है तो इसके कनेक्टर का भी बता देता हूँ और जो चार्जिंग की समस्या है उसका सोल्यूशन साथ में आपको बताऊंगा ही बताऊंगा। बाकी ये कनेक्टर्स निकालना इसलिए आपको लाइव दिखा रहा हूँ कि कुछ लोगों को यहाँ पर इसकी वायरिंग में थोड़ा सा आ, सीखना है तो उसके लिए भी, उनके लिए भी बेस्ट वीडियो रहेगा। वैसे तो जितने भी यहाँ पर आजकल के इन्वर्टर है ना उसमें वायरिंग करना इतना भी आ, मुश्किल काम नहीं है, आसान है। यहाँ पर सब कुछ गाइड किया रहता है। अगर आप देखें तो यहाँ पर ये देखिए, ये जो है आपका सबसे लास्ट जो कनेक्टर है ये आपके ट्रांसफार्मर से आपका ये जुड़ा हुआ है, एक छोटा सा फीडबैक के लिए यहाँ पर दिया गया है। और ये वाला आपका ये जो है मेन बैक में जो बटन्स वगैरह होते हैं उसके लिए होता है, यहाँ पर दिया गया है ground R and U plus five volt. ये आपके इधर पे बैक पे जो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये बैटरी को सिलेक्ट करने के लिए जो बटन बने होते हैं ना, उसके लिए यहाँ पर दिया गया रहता है। और और सभी कनेक्टर्स का साइज़ यहाँ पर बिल्कुल अलग अलग है, तो कंफ्यूज होने वाली तो बात ही नहीं है। और ये मेन फ्रंट का जो बटन पैनल है, लाइट का पैनल है, उसके लिए है। और ये आपके फ़ैन के लिए, हालांकि इसमें लिखा भी है फ़ैन करके, देखिए यहाँ पर फ़ैन लिखा हुआ है, तो ये फ़ैन के लिए है। इतने कनेक्टर हैं। बाकी ये जो तीन आपको वायर्स दिख रही है जो कि मेन से आती हुई, यहाँ पर लिखा भी है, ये जो रेड वायर है यहाँ के, इसके जस्ट नीचे लिखा हुआ है रेड, और नीचे यहाँ पर ये ब्लैक न्यूट्रल, ये देखिए ये ब्लैक वायर पे ब्लैक लिखा हुआ है, और वहाँ पर येलो वायर है उसके नीचे येलो लिखा हुआ रहता है। अगर आप कॉर्नर पे देखें तो आपको येलो लिखा हुआ भी मिलेगा, थोड़ा सा ऐसे देखिए येलो लिखा हुआ आपको मिलेगा। तो तीनों वायर्स का भी हो गया यहाँ पर रेड, येलो एंड ब्लैक। और ये आपका हाई, मिड और न्यूट्रल का हो गया ये कनेक्टर, ये वाला कनेक्टर जो कि ट्रांसफार्मर के यहाँ से कनेक्टेड है, ठीक है। और बाकी आ, इसमें और बाकी यहाँ पर ये एनटीसी जो कि आपका टेम्परेचर को सेंस करने के लिए सेंसर लगा रहता है, उसका यहाँ पर एनटीसी करके लिखा रहेगा, तो यहाँ पर ये है। बाकी और कनेक्टर, हाँ बैटरी का पॉजिटिव और नेगेटिव कहाँ पे लगेगा, तो बैटरी का नेगेटिव इस बोर्ड पे यहाँ पर बैटरी का नेगेटिव आता है, वहाँ पर B A T T minus लिखा होगा। और जो बैटरी का पॉजिटिव है वो आपका इस हीट सिंक के ऊपर लग जाएगा, ठीक है। किसी किसी में आपको बैटरी का पॉजिटिव बोर्ड पे ही एक अलग से टर्मिनल देखने के लिए मिल सकता है। तो आ, ये ecowatt की मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो लुमिनस में आपको हीट सिंक के ऊपर बैटरी पॉजिटिव का मिल जाएगा। बस यही तो इसके कनेक्शन है, बाकी कुछ भी नहीं है। बाकी बहुत ही आ, ये तो कोई भी कर लेगा। अगर आपको इसके कनेक्शन आज पहली बार थोड़ा सा समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना। अब मैं इसके मेन सर्किट को ओपन करता हूँ और इसमें जो प्रॉब्लम सारी चार्जिंग की उसका सॉल्यूशन करता हूँ। चलिए दोस्तों, यहाँ पर इस सर्किट को मैंने बाहर निकाल लिया है और इस सर्किट के इस लोकेशन पे आपको एक आईसी देखने के लिए मिल रही होगी। इस आईसी का नंबर है एल एम थ्री फाइव एट या फिर इसके ऊपर जस्ट थ्री फाइव एट लिखा होगा। ये जो आईसी है इसके ख़राब होने की वजह से या इसके आसपास के कुछ कंपोनेंट्स हैं उनके ख़राब होने की वजह से ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है चार्जिंग की। ये आईसी मॉसफेट की गेट ड्राइव को बनाती है और ये आईसी के ख़राब होने की वजह से ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है। और अगर आपको यहाँ पर कुछ रजिस्टर है, अगर रजिस्टर पर कुछ डाउट लगता है कि ब्लैक डॉट तो नहीं आया तो देख लेना। अक्सर रजिस्टर खराब होने के बाद ब्लैक डॉट देखने के लिए अक्सर मिलता है। तो कुछ रजिस्टर यहाँ पर हैं, उनको ज़रूर चेक करना है। सबसे पहले आपको मैं दिखाऊँ, उनको ज़रूर चेक करना अगर आप पॉसिबल हो तो। हालांकि इनको चेक कर पाना इतनी जल्दी पॉसिबल तो नहीं होगा, लेकिन आपको यही कहूँगा कि एक बार आई टेस्टिंग करके देख लें कोई रजिस्टर खराब तो नहीं है। और हाँ, जो कैपेसिटर जरूर जरूर चेक कर लें आप, कैपेसिटर यहाँ पर आसपास में मिल रहे हैं, कोई शॉर्टिंग वॉर्टिंग तो नहीं है किसी कैपेसिटर में, ये ज़रूर देख लेना। कुछ डायोड्स आपको मिलेंगे, उनमें भी आप चेक ज़रूर कर लेना।
अगर आपको लगता है कि यहाँ पर किसी भी कैपेसिटर में यहाँ पर शॉर्टिंग नहीं है और यहाँ पर जो ट्रांजिस्टर है बिल्कुल सही है, तो आपको यहाँ पर एक बार आईसी चेंज कर लेनी है। इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन हंड्रेड वन परसेंट हो जाता है, क्योंकि इसी सेक्शन से वो प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है। और रजिस्टर चेक करना चाहे, चाहे तो आप रजिस्टर भी चेक कर सकते हैं, हालांकि इतने रजिस्टर एक साथ चेक करना पॉसिबल नहीं होता है। तो चलिए यहाँ पर इस आईसी को मैं चेंज कर लेता हूँ। तो चलिए फिर एसएमडी को ऑन कर लिया है और यह इस आईसी को हम बाहर निकाल के इसकी जगह पर दूसरी आईसी को डालते हैं। तो फाइनली यहाँ पर नई वाली आईसी को मैंने डाल दिया। जैसे आईसी आप निकाल रहे हैं बिल्कुल वैसे आपने उस जगह पर फिक्स कर लेनी है। वैसे नीचे डॉट मिलता है और आईसी के ऊपर भी एक डॉट मिलता है, तो उसको लगा लेना है। ये रही आईसी और जो हमने इसमें निकाली थी, और ये वाली नई आईसी यहाँ पर देखिए L M three five eight number की यहाँ पर आईसी लगेगी। तो चलिए अब इस सर्किट को हम आ, वैसे कनेक्ट करते हैं जैसे हमने निकाला था और आपको दिखाते हैं। तो फाइनली यहाँ पर मैंने इसके सर्किट को इसके साथ लगा लिया है। अब मैं इसको ऑन करके आपको दिखाता हूँ। ये बैटरी का वोल्टेज है और इस यहाँ पर मैंने इसको मल्टीमीटर को है ना इसके साथ में जुड़ा हुआ है, साथ में इन्वर्टर भी इसमें जुड़ा हुआ है। तो पहले तो मैं इसको आपको ऑन करके दिखाता हूँ। चलिए इसमें ये रहा बैकअप मोड, सामने लाइट जल गया है और ये बैटरी हालांकि हमारा ज़्यादा एम्पेयर का नहीं है तो अभी जल्दी जल्दी ड्रेन होना स्टार्ट होएगा। और यहाँ पर आ, अभी कोई ऐसा इशू नहीं है चार्जिंग की जो एलईडी है ब्लिंक होने का, सिर्फ इको की यहाँ पर लाइट जल रही है। अब मैं इसको ऑन करके आपको दिखाता हूँ। जैसे उस टाइम पे हो रहा था कि तेरह वोल्ट आ रहा था, फिर घट के बारह हो जा रहा था। तो अब देखिए मैं इसको ऑन करता हूँ, ऑन हो गया। वेट करेंगे इसके मेंस के ऑन होने का। देखिए ऑन हो चुका है और अब चार्जिंग करना स्टार्ट हो गया और फैन चल रहा है प्रॉपरली और वोल्टेज बिल्कुल आप देख सकते हैं ये, और फैन अब प्रॉपरली चल रहा है। ये है प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। अब बाकी जो चार्जिंग की एलईडी ब्लिंक हो रहे थे, अब यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं होगा। अगर मैं इसके अब एम्पियर की बात करूँ, पहले तो एम्पियर नहीं ले रहा था, अब कितना एम्पियर ले रहा है दिखा देता हूँ आपको। चार्जिंग एम्पियर, बैटरी छोटी है तो एम्पियर भी कम ही लेगा, तीन एम्पियर के समथिंग आप देख सकते हैं इसमें ले रहा है, three point four three ampere अब ले रहा है। तो एक आईसी के ख़राब होने की वजह से ये प्रॉब्लम भाई सबसे ज़्यादा देखने के लिए मिलती है। और आप यहाँ पर वोल्टेज देख सकते हैं चौदह वोल्ट, बिल्कुल कोई भी ऐसा अब प्रॉब्लम नहीं है। देखिए बिल्कुल फर्स्ट क्लास तरीके से। हालांकि बैटरी हमारी यहाँ पर ज़्यादा एम्पियर की नहीं है तो आउटपुट में भी बैकअप के टाइम पे प्रॉब्लम करेगा इस वक्त। बाकी इसमें बड़ी बैटरी कनेक्ट करने पर आउटपुट भी और बाकी एम्पियर भी ज़्यादा लेगा। हाँ, बैकअप एम्पियर आपको दिखाऊं, चलिए मेन्स ऑफ कर लिया है और बैकअप का एम्पियर दिखाता हूँ। हालांकि हमारा लोड भी ज़्यादा नहीं है, तो एक एम्पियर के समथिंग यहाँ पर ये देखिए डेढ़ एम्पियर के समथिंग है बैकअप एम्पियर ले रहा है। और चार्जिंग एम्पियर की बात करें, छोटी बैटरी है तो दो तीन एम्पियर करीब लेगा। मेन्स ऑन होने देते हैं।
और वेट करते हैं। देखिए वेट करते हैं। अब देखिए चार्जिंग स्टार्ट हो गया है। 3.6 मतलब साढ़े तीन एम्पेयर ले रहा है और आउटपुट में आप वोल्टेज देख सकते हैं बैटरी के लिए कितना जा रहा है। चौदह वोल्ट के समथिंग जाएगा। ये है। और अगर यहीं पर बड़ी बैटरी हो तो 10 एम्पेयर के समथिंग चार्जिंग एम्पेयर होता है। ठीक है, चलिए प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो गया है। तो यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं करना। सबसे पहले आपको डाउट लगता है कंपोनेंट्स आसपास देख लो, उसके बाद कुछ कुछ मेन रजिस्टर है उनकी तरफ आई टेस्टिंग कर लो, कैपेसिटर चेक कर लो, ट्रांजिस्टर चेक कर लो और उसके बाद लास्ट में आईसी ही चेंज कर लो। बस हो गया प्रॉब्लम का सोल्यूशन। देखिए वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर लेना। वायरिंग भी बता दी है, सब कुछ यहाँ पर क्लियर कर दिया है। चलिए टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।